आज हम करेंगे आवर बोडी क्या करेंगे आवर बोडी का मतलब होता है हमारा शरीर ठीक है तो आज हम शरीर के अंगों के बारे में यानिके बोडी पार्स के बारे में जानेंगे ठीक है आपको ये किसी का चित्त दिखाई ले रहा है यहाँ पर देखो और यहाँ पर यहाँ पर नोज और यहाँ पर फूट ठीक है तो यह है नेम्स ओफ बोडी पार्स इनके जो आपन अभी बताई है वो क्या है इनके नाम क्या है यह है अपको बच्चे क्या करते हुए दिखाई दे रहे हैं खेलते हुए देखो यहां पर यह लड़की दोड़ रही है यहां पर यह पड़ रही है यहां पर यह कुछ छू रही है और यह खा रहा है और यह कुछ सूंग रही है तो यह क्या कर रहे हैं अपने श्रीर के विभिन अंगों से क्या कर रहे हैं कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं ठीक है तो आज हम करेंगे अपने बोडी पार्ट के बारे में यह चित्रा आपको दिखाईते रहे हैं अब देखो यहां पर जो यह है इसके सिर के ऊपर क्या है यह है hair, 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 hair means, ball, very good, यहाँ पर यह क्या है देखो इसका, ear, यह क्या है, इसका, ear, ear मतलब, अब यहाँ पर यह देखो, यह क्या है इसकी, nose, nose, यहाँ पर यह क्या है देखो, chest, very good, chest means, चार्टी, यहाँ पर देखो इसका यह, हाथ का, क्या दिखाई तेरा में यह, thumb, thumb means, अंगूठा, ठीक है, t-h-u-m-b, thumb, यहाँ पर यह देखो इसकी, यह क्या है, fingers, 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 यहाँ पर यह देखो, यह क्या है इसकी, leg, यह क्या है, foot, foot, यह foot है, और foot के आगे क्या है इसकी, toe है, ठीक है, toe means, पाउं की उंगलिया, और यह है इसका foot, यानिके, pair, एक pair को हम foot बोलते हैं, और जब दोनों pair का जिक्र हो, तो हम इनको feet बोलते हैं, क्या बोलते हैं, feet, अब यह देखो, यह क्या है यहाँ पर इसकी, यह है, thigh, ठीक है, और यह क्या है इसके, hand, और यह क्या है इसका, arm, बाज़ो इसकी, ठीक है, गुजा भी बोलते हैं इसको यह क्या है इसका माऊथ मउथ मोथ और यह क्या है इसकी आई एक आई और दोनों को हम बोलता हो आईज क्लियर है यह इसके बोड़ी पाइब हम करते हैं इसका अब हम करेंगे इसके working of body parts क्या है working of body parts ठीक है इसके अंदर हमें दिखाये गए हैं जैसे ही चित्रों में दिखाये दे रहा है कि हमारे जो body parts होते हैं वो विभिन परकार के कारिये करते हैं ठीक है all the parts of our body are important to use ठीक है we perform various jobs with their help जैसे हमारे जितने भी body parts है उनकी द्वारा हम विभिन परकार की job यानिके कारिया करते हैं ठीक है उनकी help से ठीक है जो हमारे body parts है उनकी help से हम बहुत सारे कारिया करते हैं यहाँ पर देखो यह बच्चा क्या कर रहा है यह खा रहा है इसको हम बोल किया करते हैं अब पकड़ा है और सबस्तों क दोड़ा हिए नांच पाहकं है रहिए घंस कारिया रही है खांधिल आया गदन को भी यहानिके स्रीर के जो जीतने भी पार्स है वो डांसिंग में हम यूज करते हैं Epic यह डीकिली टीक्ति लिए यह और यह ख़ता है और आन्हें से यहां से इसको देख रही है ठीक तो यह reading कर रही है यहां पर यह देखो यह music player जो बज रहा है इसकी sound को यह क्या कर रही है सुन रही है hearing कर रही है hear means सुनना आगे देखो यह लड़की गुलाब का जो फूल है उसको सुन कर रही है यानि कि smelling कर रही है ठीक है तो किसकी साहता से करते हूं लड़का आगे लड़का देखो जिसके भाप निकल रही है गरम दूद्था साहती है ठीक है इसको touch किया तो यह रोने लगा ठीक है तो touching किसे करते हूं इसका सवाद चक रहा है ठीक है तो हम जीब की दोहा करते हैं टेस्ट करते हैं ठीक तो यह थे हमारे body parts और उनके working ठीक है तो आगे की जो इसमें exercise रखी है write the name of any three body parts and their work आपने क्या करना है अभी श्रीर के जो three body parts लिखने हैं क्या लिखने है और उनकी working लिखनी है working यह थे ना जैसे eating running dancing reading hearing smelling touching और टेस्टिंग यह किन body parts के द्वारा की जाती है example मैं बता देता हूं जैसे जैसे हम running क्या है running किसकी साहिता से करते हैं feet की साहिता से ठीक है ना दोनों पाओं के उज़्ज करते हैं तो feet तो आगे लिखने आपने feet और उसके बाद क्या करना आपने running ठीक है उसके बाद जैसे हम कर सकते है mouth mouth का mouth के वर्क हो क्या है eating करना ठीक है उसके बाद जैसे reading reading किसे तो आइस से ठीक है तो बहुत देंगे eyes उसके बाद देंगे उसका working क्या है रीडिंग या watching देखना या पढ़ना आगे है जैसे ear, ear का वर्क क्या है listening या hearing ठीक है, आगे जैसे nose nose का वर्क क्या है smelling, ठीक है, तो ये सब आज का homework है, और ये सब आपको करना है, ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में जल्द ही तब तक के लिए बाई बाई आपको करना है, जापको करना है